हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ सरस्वती और सरस्वती के Saras Kitchen में हमेशा के तरह आज भी आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज बहुत हेल्दी एंड टेस्टी रेसिपी बनाने वाली हूँ। तो जिसे बनाने के लिए तो पहले मैं बता देती हूँ सब्जियाँ मैंने क्या लिया। ये मैंने लाल और पीला शिमला मिर्च लिया, एक प्याज बारीक काट लिए हैं और इसके बाद पैन में डाल दे रहे हैं थोड़ी सी मक्खन, आई मीन बटर। उसके बाद बारीक कटे हुए जो प्याज हमने लिया ये डाल देते हैं। बारीक नहीं कहेंगे, थोड़ा सा मोटा है, हल्का सा, बहुत ज़्यादा बारीक नहीं। और थोड़ा सा ना हमारे यहाँ स्पाइसी खाते हैं तो मैं दो हरी मिर्च इस तरह से डाल दी हूँ कट करके। और इसमें अब दोनों सब्जियाँ डाल दे। सब्जियाँ ऑप्शनल है फ्रेंड्स, आपके पास जो सब्जी है वो डाल सकते हो आप। इसमें कॉर्न भी डाल सकते हो जो आप डालते हो, तो बेबी कॉर्न्स भी डाल सकते हो, पनीर डाल सकते हो, जो आपको पसंद है वो डाल दीजिए। थोड़ा सा अदरक लहसुन का पेस्ट इसमें ऐड कर रहे हैं, इससे बहुत अच्छा सा इसमें फ्लेवर आ जाता है। और तीखे के लिए जैसा मैंने कहा, मैंने डाला, हमारे यहाँ स्पाइसी खाते हैं, तीखा थोड़ा खाते हैं, तो दो हरी मिर्च हमने इसमें ऐड कर दिया है तीखे के लिए। और इसमें डालने हैं थोड़ा थोड़ा सा बिल्कुल ऑरिगेनो चाट मसाला आधा चम्मच, नमक स्वाद अनुसार और थोड़ी सी दरदरी कुटी हुई काली मिर्च। फ्रेंड्स, थोड़ा सा मुझे हुआ है जुकाम, तो इसको इग्नोर करिएगा, गला हो रहा है ख़राब जुकाम के कारण। इसे सभी सब्जियों को अच्छे से मिला देंगे। बहुत ज़्यादा हमें नहीं पकाना है, बस हल्का सा ही जैसे इसका कच्चापन है ना ये निकल जाए। तो जब हम पिज़्ज़ा बनाएंगे तो ये इसका कच्चापन बिल्कुल भी नहीं रहेगा, खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। तो सभी चीज़ें हमने सब्जियों में ही ऐड कर दिया है। अब इसे सब्जी हो चुकी है, इसे निकाल देते हैं, एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर देते हैं। और आप देख सकते हो सब्जी पक चुकी है, हमें कच्ची सब्जियां नहीं चाहिए थी। बहुत लोगों को कच्ची भी पसंद है, तो आप उस तरह देख लीजिए कि आप कितना पकाना चाहिए। लेकिन हमारी ये सब्जी ना बिल्कुल अच्छे से पक चुकी है, फूटी नहीं लेकिन पक चुकी है। पैन में डालेंगे थोड़ा सा बटर इस तरह से और इसे फैला देते हैं। अब इसमें हम डाल देते हैं ब्रेड। तो ये ब्राउन वाला ब्रेड है, आप कोई भी ब्रेड ले सकते हो जो आपको पसंद है। और इसे एक तरफ अच्छे से सिक जाने देंगे। तो एक तरफ अच्छे से सिक चुका है, आप देख सकते हो अच्छा सा कलर भी आ चुका है इसमें। लेकिन थोड़ा सा इसे पका रहे हैं और, और ऊपर से लगा देते हैं ना, थोड़ा और बटर लगाएंगे। और हमने गैस का फ्लेम बंद कर दिया है। अब दोनों तरफ में, मतलब इस तरफ भी अच्छे से बटर लगा के और इसे क्या करेंगे, पलट देते हैं। तो आप देखो ये जो हमने सेक लिया है ये ऊपर कर देंगे और जो बटर अभी अभी लगाया ये कर देंगे नीचे। तो आप देख सकते हो इस तरह से। अब हम इसमें लगा देंगे पिज़्ज़ा सॉस। आप चाहो तो इसमें किस ए, मतलब ए, जैसे टमाटो केचप भी लगा सकते हो और ए, कई चीज़ें होते हैं जो किसी को नहीं पसंद होते हैं, जैसे हमें टमाटर सॉस नहीं पसंद है, तो इस तरह से आप पिज़्ज़ा सॉस लगा दीजिए, जो आपको पसंद है वो लगा दीजिए। मैं यहाँ पे लगा रही हूँ पिज़्ज़ा सॉस। तो इस तरह से फैला देते हैं।
अब इसमें हम डाल देंगे सभी सब्जियों को जो हमने पका के लिया है सब्ज़ी। आप इसमें हरा शिमला मिर्च ले सकते हो, लेकिन आज मेरे पास हरा नहीं था तो इसलिए हमने पीला और रेड ही लिया था, ठीक है? आप इसमें बीन्स भी ऐड कर सकते हो, सब्ज़ी आपका जितना सब्ज़ी मन करे वो ऐड कर लीजिए, ये बहुत अच्छे लगते हैं, बच्चों को तो बहुत फेवरेट होते हैं। तो थोड़ा सा ऊपर से डाल रहे हैं ये चाट मसाला, और क्योंकि हमने सभी चीज़ों को ऊपर से सब्जियों में ही ऐड कर दिया था नमक वगैरह, और अब हम लास्ट में लगाएँगे ऊपर से ये चीज़ है जो हमने पहले से कद्दूकस करके रख लिया था। चीज़ बच्चों को बहुत पसंद आती है और इस तरह से दे दो तो बच्चे तो बहुत खुश हो जाते हैं। मेरे तो बड़े-बड़े हो गए तब भी वो खुश हो जाते हैं। तो आप इस तरह से चीज़ लगा दीजिए ढेर सारी। बस अब इसके ऊपर थोड़ा सा ये डाल देंगे चिली फ्लेक्स, बहुत ही हल्का सा हमने डाला फ्रेंड्स। और इसे ढक देंगे दो से तीन मिनट तक बिल्कुल लो फ्लेम पे। अब हम गैस ऑन करेंगे। बिल्कुल लो फ्लेम पे हमने तीन मिनट बाद ढक्कन हटाया तो आप देख सकते हो कितने अच्छे से जो हमारा चीज़ हमने ऐड किया था तो ये बिल्कुल मेल्ट हो चुके हैं। अब अब इसे निकाल देते हैं प्लेट में। और ये देखिए कितना अच्छा हमारा ब्रेड पिज़्ज़ा बनके तैयार है। फ्रेंड्स, आज की रेसिपी थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को लाइक करिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने बच्चों के लिए ये पिज़्ज़ा बना के ज़रूर खिलाइए। ये बहुत हेल्दी एंड टेस्टी है, अच्छे हैं, तो बहुत ही अच्छा बना हुआ है, तो आप देख सकते हो।